नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का यूट्यूब चैनल AsclepiusAyurveda में। दोस्तों, आज के सेशन में हम आपसे बात करेंगे AWPL के एक नए प्रोडक्ट Obeodoc ras, जो कि मोटापा को घटाने और शरीर के चर्बी को कम करने में इस्तेमाल होता है। आज के सेशन में हम आपको बताएंगे Obeodoc ras kya hai, इसके कंपोजिशन कौन-कौन से हैं, ये किस-किस पदार्थों से मिलाकर बनाया गया है, इस्तेमाल करने से क्या फ़ायदा होता है और इस्तेमाल करते समय क्या-क्या सावधानियां और परहेज बरतनी है, ये सारी बातें आज वीडियो के माध्यम से आपको हम बताएंगे। तो आइए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे Obeodoc ras kya hai. Obeodoc ras AWPL Asclepius Wellness private limited company के द्वारा बनाया गया एक हर्बल प्रोडक्ट है। ये AWPL के वेलनेस कैटेगरी का प्रोडक्ट है, जो हमारे शरीर के वजन एवं मोटापा को घटाने के लिए हर्बल प्रोडक्ट के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। अब हम बात करेंगे इसके इंग्रेडिएंट्स की। तो इसमें एलोवेरा रस, गूगल का सत, गार्लिक सत, कोकम फ्रूट का सत और ग्रीन टी मिलाकर बनाया गया आयुर्वेदिक प्रोडक्ट है। एलोवेरा रस, एलोवेरा बहुत ही प्राचीन समय से उपयोगी औषधि के रूप में इस्तेमाल होते आ रहा है, जो कि हमें कई शारीरिक समस्याओं से निजात दिलाने के अलावा मोटापा को भी कम करने में काफ़ी कारगर माना गया है। वैज्ञानिक शोधों के अनुसार इसमें एंटी ओबेसिटी एवं हमारे शरीर के मेटाबॉलिज्म को उत्तेजित करने के गुण पाए जाते हैं, जिससे हमारे बॉडी के फैट इत्यादि जल्दी बर्न होते हैं तथा हमें मोटापा से छुटकारा पाने में काफ़ी मदद मिलती है। यदि बात करें गूगल एक्सट्रैक्ट की, तो गूगल का सत भी मोटापा को कम करने में कारगर माना गया है। ये मुकुल के पेड़ से प्राप्त होता है। इसमें हमारे शरीर के वजन को ही नहीं, कोलेस्ट्रॉल को भी घटाने के लिए कारगर माना गया है। गार्लिक एक्सट्रैक्ट, लहसुन के सत, लहसुन हमारे डेली लाइफ के खाना बनाने के लिए रसोई घर में इस्तेमाल होता है। इसके अलावा ये बहुत ही कारगर औषधि है, जो हमें कई प्रकार के स्वास्थ्य लाभ दिलाने में कारगर होता है। लहसुन की मदद से हम अपने शरीर के वजन को कम करने के अलावा अपने पेट के बेली फैट को भी कम कर सकते हैं। कोकम एक्सट्रैक्ट, कोकम में एंटी इन्फ्लामेटरी के गुण पाए जाते हैं, जो शरीर को सूजन को कम करता है। कोकम के सत से हम अपने शरीर के वजन को कम करने के अलावा शरीर की चर्बी को भी कम करने में इस्तेमाल कर सकते हैं। ग्रीन टी, ग्रीन टी भी हमारे शरीर के वजन के अलावा अतिरिक्त चर्बी को घटाने में काफ़ी समय से इस्तेमाल होते आ रहा है। अब हम बात करेंगे इस्तेमाल का तरीका और सावधानियाँ। 25 से 30 एम एल रस को दिन में दो बार इस्तेमाल करना है तथा इसके साथ एक आहार चार्ट होता है, उसे भी फॉलो करना है। इस प्रोडक्ट को 60 से 70 एम एल पानी के साथ इस्तेमाल करना है। डायरेक्ट सूर्य के प्रकाश से बचा कर रखना है। डिब्बा खुलने के एक महीने में इस्तेमाल कर लेना है। ठंडे और सूखे स्थान पर रखना है। लेने से पहले चिकित्सक या एक्सपर्ट से परामर्श अवश्य लेना है।
आहार चार्ट के बारे में जानने के लिए दोस्तों आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा यदि आप इस वीडियो से रिलेटेड कोई पीडीएफ लेना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में जाकर Obeodoc से रिलेटेड पीडीएफ आपको मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक डाल दिया गया है। तो दोस्तों आज के सेशन में हमने जाना कि AWPL का Obeodoc ras kya है, इसे कौन-कौन से कंपोजिशन से मिलाकर बनाया गया है, इस्तेमाल करने से क्या फ़ायदा है, इस्तेमाल करते समय क्या-क्या सावधानियां बरतनी है इत्यादि हम ये सारी बातें आज सेशन के माध्यम से हम जानें। तो दोस्तों इसी तरह के वीडियो को पाने के लिए आप चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। आई होप दोस्तों आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। तो मिलते हैं नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। धन्यवाद।